नमस्कार। प्लास्टिक किस तरह से हमारे जल, ज़मीन और पर्यावरण को दूषित कर रहे हैं, तो आज हम बात करेंगे Plastic Mukt Bharat की कि किस तरह से हम सिंगल यूज प्लास्टिक से छुटकारा पा सकते हैं, बेहतर विकल्प क्या है और किस तरह की चुनौतियाँ हैं। इन तमाम बिंदुओं पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय की पर्यावरण वैज्ञानिक प्रोफेसर कविता शाह। मैडम, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज देखा जाए तो हर घर में प्लास्टिक जो है पहुंच चुका है और एक तरह से कहा जाए कि हमारे जल, ज़मीन, पर्यावरण और मानव स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा नहीं है। तो सबसे पहले हमसे जानना चाहेंगे कि सिंगल यूज प्लास्टिक को हम किस तरह से कैटेगराइज कर सकते हैं और सिंगल यूज प्लास्टिक है क्या?
देखिए, सिंगल यूज़ प्लास्टिक जैसा कि उसका नाम बताता है कि एक बार प्रयोग करके जिस प्लास्टिक को हम फेंक देते हैं, जिसको डिस्पोजेबल भी कहते हैं, वो सब सिंगल यूज़ प्लास्टिक के तहत आता है, जिसमें आम तौर पर बोतलें हैं और हम लोग स्टायरोफोम वगैरह के जो ग्लासेस हैं, डिस्पोजेबल ग्लासेस वगैरह यूज़ करते हैं, स्ट्रॉ है, पैकेजिंग मटेरियल है, बहुत सारे, वो ज़्यादातर उसके अंदर आते हैं।
हम्म। पैकेजिंग मटेरियल,
और इनका सबसे बड़ा दुष्परिणाम क्या है कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक चूँकि छोटे-छोटे होते हैं, साइज़ में बहुत छोटे होते हैं, इसलिए इन्हें एकत्रित करके और इनका रीयूज़, रिसाइकलिंग थोड़ा मुश्किल होता है।
हम्म हम्म।
दूसरा ये, जैसे आपने पूछा कैटेगराइजेशन कैसे होता है, तो इसको कैटेगराइज, कैटेगराइज करने के लिए ज़्यादातर जो होता है वो पीईटी मुख्यतः, मुख्यतः जो होता है वो सिंगल यूज़ प्लास्टिक में पीईटी होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं पॉलीएथिलीन टेट्राथैलेट, और जो दूसरे तरह का प्लास्टिक होता है वो पीवीसी है, पॉलीविनाइल क्लोराइड का।
हम्म हम्म। हम्म।
और ये दोनों जो हैं, दोनों के जो घटक हैं जिनसे वो बना हुआ है, जो ऑर्गेनिक कार्बन जिससे वो बनता है, उसके अलग-अलग फार्मूले, जो दो अलग-अलग कंपोनेंट हैं, उनको मिला करके एक पीईटी बनाता है।
अच्छा, दोनों में क्या फ़र्क पड़ता होता है? हम्म हम्म। हम्म
इसी तरह से अलग-अलग तरह के छह विभिन्न प्रकार के प्लास्टिक्स बनते हैं, जिनमें कि ये दो मुख्य जो हैं, और इसके अलावा एक एचडीबीई है जिसको हम बोलते हैं हाई डेंसिटी पॉलीएथिलीन।
हम्म।
ये वाले जो, अ, म, हमारे, अ, प्लास्टिक्स हैं, ये प्लास्टिक्स ज़्यादातर डिस्पोजेबल गुड्स बनाने के लिए यूज़ में आते हैं, क्योंकि ये एक तो बहुत पतले तक बन जाते हैं, तो आपने देखा होगा हल्के से हल्का डिस्पोजेबल आइटम लोग प्रयोग करना चाहते हैं, तो ये चीज़ें सिंगल यूज़ प्लास्टिक के तहत आती हैं।
हम्म हम्म हम्म।
स्ट्रॉ है, स्टरर्स हैं, तो ये सब पतले पतले यूनिट्स के होते हैं और इसलिए ये ज़्यादा प्रयोग में आता है। तो बोतल की कैप्स हैं, बॉटल्स हैं, ये ज़्यादा, अ, सिंगल यूज़ प्लास्टिक्स के तहत आता है।
हम्म हम्म। मतलब इनको एक तरह से कहा जाए कि जो मिली माइक्रॉन है, ये गवर्नमेंट अक्सर कहती है कि 50 मिली माइक्रॉन से जो नीचे की हैं वो ज़्यादा खतरनाक होती हैं।
हाँ, देखिए, अब ये संशोधन हो गया है दो हज़ार, अ, जो बाईस में आया है दिसंबर में, ये 120 माइक्रॉन तक का प्रोहिबिशन आ गया है कि 120 माइक्रॉन से कम वाले जितने होंगे उन सबका आप डिस्पोजेबल नहीं, मतलब सिंगल यूज़ प्लास्टिक्स तक का हाँ जो प्रयोग है वो प्रोहिबिटेड वाली चीज़ के तहत आ रहा है।
कर सकते हैं, वो ज़्यादा खतरनाक है।
तो खतरनाक करता चाहे जितना कम बढ़ाते जाते हैं हम उतनी अधिक वो क्षमता में हमारे पर्यावरण को प्रदूषित करने के लिए सक्षम हो जाती है। इसलिए गवर्नमेंट ने इस बैन को अब लगा दिया है। तो अब हम 50 से की जगह अगर 120 की बात करें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये बात सही है कि माइक्रॉन, हाँ।
नहीं, अभी आप मैडम पर्यावरण की बात की है कि तो ये जो हमारे प्लास्टिक हैं, खास करके जो सिंगल यूज प्लास्टिक है, वो हमारे पर्यावरण को, वातावरण को किस तरह से दूषित करते हैं?
देखिए, पर्यावरण में प्लास्टिक और माइक्रो प्लास्टिक दो कॉन्सेप्ट हमारे सामने आते हैं।
हम्म हम्म।
एक तो प्लास्टिक वो है जो हम बड़ी मात्रा में देख रहे हैं, जो हमारे पर्यावरण को विभिन्न तरीकों से प्रदूषित कर रहे हैं। सबसे पहला तो क्या है कि इनके, इनको खाने से जो जीव जंतु जानवर हैं वो मारे जा रहे हैं, तो हमारी बायोडाइवर्सिटी अफेक्ट हो रही है। दूसरा क्या है कि जो ये आसानी से बायोडिग्रेडेबल नहीं है, ख़त्म नहीं होते, गलते नहीं हैं, हाँ छोटे इस तरह के हिस्सों में नहीं बटते कि इनको डिकम्पोजर्स या फर्दर इसको लोग खा सकें।
हाँ, मतलब सड़ गलते नहीं हैं।
तो ये जो एक समस्या हमारे सामने क्रिएट होती है, इससे ये ज़्यादातर भरावदार जैसे लैंडफिल्स हैं उसके अंदर हमको ये प्लास्टिक बहुत मात्रा में बहुत वर्षों तक रह जाते हैं, जो कि ये धीरे धीरे लीचिंग करके हमारे खाद्य पदार्थों में, हमारे प्लांट्स में, पानी में आते चले जाते हैं और भूमि को भी ये दूषित करते रहते हैं।
और भूमि को भी।
दूसरी चीज़ इनके संग एक जो समस्या है कि जो आ, हमारे जितने ड्रेनेज सिस्टम्स हैं उनको ये चोक कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, क्योंकि ये निकल नहीं सकते पूरी तरह से। जैसे स्ट्रॉ वगैरह हैं जो महीन है, ये मशीनों में फंस जाते हैं। तो क्या होता है कि आ, हमारा जो सिस्टम है पूरा, जो कि ड्रेन का सिस्टम बना हुआ है, वो अफेक्टेड होता है, जिसकी वजह से कि ये जल में भी टूट टूट करके जाते हैं।
जाते हैं। और फिर जो हमारा जो जल संरक्षण की बात होती है तो नीचे भी नहीं जा पाते हैं। जो हमारा पानी का वो है लेवल है, वो भी नीचे भाग जाता है, इसलिए कि पानी जो बरसता हो तो प्लास्टिक की वजह से ऊपर ही रह जाता है।
नहीं, हाँ, कुछ हद तक रह जाता है, लेकिन ये भी बात सही है कि ये प्लास्टिक टूट करके हमारे ही ड्रिंकिंग वाटर में चले जाते हैं और ड्रिंकिंग वाटर के मानक में माइक्रोप्लास्टिक्स का अभी कोई गणना नहीं है, नहीं ली जाती स्टैंडर्ड के तहत, तो इसलिए इसका कोई मापदंड नहीं है, कहीं कोई चीज़ इसकी मॉनिटरिंग नहीं है रेगुलर।
हम्म।
तो होता क्या है कि जब ये हमारे जल में आते हैं तो हम इनको लेते चले जाते हैं। देखिए अभी रिसेंट एक स्टडी में आया है कि लगभग पाँच ग्राम माइक्रोप्लास्टिक्स हम लोग प्रति वीक एक ह्यूमन बीइंग जो है वो कंज्यूम कर रहा है।
हम्म हम्म।
तो ये जो मानक, उसको जानकारी भी नहीं है और अननोइंगली उसके पानी में आता चला जा रहा है और वो उसको ग्रहण कर रहा है बिना जाने, क्योंकि वो दिखाई तो पड़ते नहीं।
मतलब उसको जानकारी भी नहीं है लेकिन कंज्यूम कर रहा है। हम्म।
तो ये हमारे जो मरीन फिशेस हैं, जितना हमारे समुद्री सतह के हैं, एक दूसरी छोटी सी स्टडी है, छोटी क्या कहें व्यापक है, उसने बहुत सारे डेटा को लेकर के कार्य किया है।
हम्म हम्म।
तो उनका ये कहना है कि आने वाले 2050 तक समुद्र में प्लास्टिक की संख्या पाँच गुना मछलियों की संख्या ज़्यादा हो जाएगी। जितनी मछलियाँ हैं उनसे पाँच गुना अधिक प्लास्टिक हो जाएगी।
मतलब पाँच गुना ज़्यादा
तो अब ऐसी स्थिति में प्लास्टिक्स एक बहुत बड़ा चुनौती हमारे सामने खड़ी हो गई है।
चुनौती है।
और कोविड के बाद तो हम सब जानते हैं कि ये प्लास्टिक्स का कितना अधिक प्रयोग हुआ है, चाहे वो किट्स रहे हों, चाहे जो भी चीज़ें हों। तो इनको सही तरीके से रीयूज़, रिसाइकिल करने की आवश्यकता है और अपने सिस्टम से हटाने की ज़रूरत है।
अक्सर देखा जाता है मैडम लोग प्लास्टिक को कि तो ज़मीन में गाड़ देते हैं या जला देते हैं, तो ये कहाँ तक उचित है?
हाँ, ये तो देखिए बहुत ही आ, हमारे लिए हार्मफुल है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि इनकी हज़ारों वर्ष की आयु होती है, तो उसके बाद भी कोई श्योरिटी नहीं है कि ये पूरी तरह से गल जाएंगे, सड़ जाएंगे। तो लैंडफिल में जब हमारे पास रहेंगे तो निश्चित रूप से धीरे धीरे ये टॉक्सिन्स जो इनके ऊपर जो भी हमारे जो बोतलें बनी होती हैं, फूड एडिटिव्स हैं, जो इनके ऊपर प्लास्टिसाइजर्स लगे होते हैं, जो एडिटिव्स लगे होते हैं, ये पिघल पिघल करके हमारी मिट्टी में, हमारे लैंड में आने लगते हैं और इनसे जो प्रदूषण होता है वो हमारे पूरे फूड चेन में जाता है।
हम्म।
तो ये बहुत आवश्यक है समझना कि जो बीपीई है, जो अन्य तरीके के टॉक्सिक केमिकल्स इनके संग जुड़े हुए हैं, वो हमारे खाद्य पदार्थ में सीधा जाते हैं।
हम्म
हमारे फिशेज़ में जितने हमारे समुद्री जीव जंतु हैं उनके अंदर जाते हैं, जिनका कि कंजम्पशन हम मानव करता है अलग अलग समय पर, तो वो उसकी फूड चेन में भी चले जाते हैं।
हम्म हम्म।
पौधों में इरिगेशन का पानी प्रयोग होता है, वहाँ पर भी जाते हैं, क्योंकि लीचिंग होकर के जो ये पदार्थ हैं ये हमारे पानी में, हमारे रिवर्स में, हमारे समुद्रों में ही जाते हैं कहीं ना कहीं,
और अगर समुद्र में गए तो वहाँ जीव जंतु मछलियाँ वो भी प्रभावित होंगी, और नीचे गया तो आदमी भी अगर उस पानी को पीता है तो उसके भी जो शरीर के अंग हैं वो भी प्रभावित होते रहते हैं।
वो भी प्रवाहित। लगभग किसी भी क्षेत्र की हम बात करें, किसी भी प्रोडक्ट की हम बात करें, तो इस समय प्लास्टिक पॉल्यूशन उसके अंदर विद्यमान है, किसी न किसी परसेंट में, रेशियो में उसके अंदर वो विद्यमान है, जिससे हम सब अनभिज्ञ हैं, हमें पता ही नहीं है कि वो उसमें है।
नहीं तो मैडम मछलियों में एक तरह से तो कहा जाए कि जो समुद्री मछलियाँ हैं या नदी में जो हैं या तालाबों में जो मछलियाँ हैं उन पर तो इसका दुष्प्रभाव पड़ेगा, तो मनुष्य भी प्रभाव पड़ता है।
जी
तो किस तरह से मछलियों पर इसका दुष्प्रभाव पड़ रहा है और मानव स्वास्थ्य पर किस तरह से दुष्प्रभाव देखने को मिल रहा है?
हाँ, ये बहुत अच्छा आपका प्रश्न है। मान देखिए मन मछलियों में क्या है कि ये जो लीचेट्स हैं, जिनको हम कहते हैं टॉक्सिक केमिकल्स, जो कि हमारे आ, प्लास्टिक के क्षरण से आ रहे हैं पानी के अंदर, उनको जब मछलियाँ लेती हैं तो वो उनके गिल्स में, उनके शरीर में विभिन्न जो टिश्यूज़ हैं उनकी, उसके अंदर जा कर के ये जमा हो जाती हैं।
हम्म।
और जब इसी इन्हीं मछलियों का उपभोग मनुष्य करता है भोजन के स्वरूप में या किसी भी उसमें, तो ये गलती या ख़त्म तो होती नहीं है, तो वो उसके शरीर में प्रवेश कर जाती हैं, जहाँ वो कैंसर जैसी बीमारियाँ और लंग्स की बीमारियाँ।
हम्म।
अभी रिसेंट स्टडी में ये देखा गया है कि जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनके अंदर ये जो नवजात शिशु जो पनप रहा है उसके अंदर बहुत सी neuro degenerative diseases, cognitive diseases, ये सारी चीज़ें वो उसमें जन्म से ही।
हम्म हम्म।
और एक और उसका परिणाम क्या है, बहुत से स्टिल बर्थ्स, जो चोकिंग की वजह से जो स्टिल बर्थ्स हैं कि जो बच्चा जन्म आ रहा है इस संसार में वो मृत पैदा हो रहा है।
हम्म हम्म
तो इस तरह के बहुत सारे रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम्स इससे जनित हो रहे हैं जिसके बारे में लोगों को जानकारी नहीं है। और साथ-साथ ये भी हो रहा है कि जो लोग ऐसे ही फूड प्रोडक्ट्स ले रहे हैं जिनके अंदर की ये प्लास्टिक्स हैं, उनको विभिन्न तरह के रोग हो रहे हैं।
हम्म हम्म।
और
उनको एक तरह से कहा जाए कि प्रत्यक्ष रूप से बहुत से लोग जानते नहीं हैं कि इसका हमारे ऊपर दुष्प्रभाव पड़ रहा है,
बिल्कुल बिल्कुल, और इस पर रिसर्च बहुत हो रहा है, लेकिन अभी भी एक कॉन्क्रीट डेटा जिसको हम कहते हैं वो हमारे समक्ष नहीं है। और क्यों दुष्प्रभाव लेकिन दिख रहा है।
लेकिन दुष्प्रभाव देखने को मिल रहा है। अक्सर देखा जाता है मैडम, लोग गर्म चीज़, जैसे आप देखते ही होंगे कि लोग चाय जो है, पता चलता है कि प्लास्टिक में लेकर के आए, वो पी लेते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
और पशुओं में किस तरह से, हमारे जानवरों में प्लास्टिक का जो है दुष्प्रभाव देखने को मिल रहा है।
हाँ, देखिए, जो चाय लेकर के लोग आते हैं गरम, उसमें तो सबसे पहली चीज़ तो है कि जो प्लास्टिक के अवयव हैं वो तो सबसे पहले गरम होने होते ही हमारे चाय में ही मिल जा रहे हैं, तो उससे तो सीधा-सीधा कंजम्पशन हम कर ही रहे हैं।
हम्म हम्म। मिल जाते हैं।
तो और चाय के विभिन्न घटकों के साथ मिल करके वो किस स्वरूप में हमारे शरीर के अंदर जा रहे हैं ये अभी भी हम लोग को क्लियर नहीं है, लेकिन ये भी टॉक्सिन्स क्रिएट कर रहे हैं।
नहीं,
और पशुओं में जहाँ तक सवाल है तो पशुओं के लिए तो मैंने पहले ही बताया, जैसे कि वो चोकिंग, भाई वो अगर ऐसे ही डायरेक्ट खा ले रहे हैं तो उनको गले में, सांस में कहीं ना कहीं वो फंस जा रहा है, सांस की आंत में जाके फंस जा रहा है।
या उनके आंत में जा कर के फंस जाएगा,
उनके जो दूध देने की क्षमता है पशुओं की, अगर दुधारू पशु हैं तो उन उसमें कमी आएगी, उसमें टॉक्सिन्स आएंगे, वो टॉक्सिन्स फिर वही हमारे जो चक्र है, लाइफ साइकिल है, उसमें हमारे कंजम्पशन में आएगा, बच्चों के कंजम्पशन में आएगा, और फिर वो धीरे-धीरे टॉक्सिन्स जो हैं वो व्यक्ति के अंदर, मनुष्य के अंदर प्रवेश करेंगी।
टॉक्सिन आएगा,
फिर वो प्लास्टिक्स, क्योंकि वो मरते नहीं हैं, तो वो फिर पुनः ज़मीन पे जाएंगे किसी न किसी फॉर्म में, फीसेस के रूप में, और वो चक्र एक दूसरे से जुड़ा रहेगा, तो वो फैलता ही जाता है, कम नहीं होता।
वो तो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं,
और अपना उद्देश्य ये है कि उसको हम मिनिमाइज़ करें, कम करें।
मिनिमाइज करें। तो बेहतर विकल्प क्या हो सकता है मैडम, इसलिए कि आम आदमी उसका आदी हो चुका है, तो कैसे धीरे धीरे इसको लोग कम करें और सरकार जो है किस तरह का वैकल्पिक व्यवस्था कर सकती है?
हम्म। हाँ, देखिए दो तीन चीज़ें इसको कम करने में बहुत कारगर हैं और हो रही हैं अभी इसको प्रैक्टिस में।
हम्म।
जैसे कि आपने सुना होगा कि दो जगह ऐसी हैं भारतवर्ष में भी जहाँ पर कि कम्प्लीटली बैन कर दिया गया प्लास्टिक।
हम्म।
हम महाराष्ट्र की बात करते हैं, हम सिक्किम की बात करते हैं। तो जब हम यहाँ पर कोई चीज़ बैन कर देते हैं तो नेचुरली स्वाभाविक तरीके से वहाँ पर प्लास्टिक के स्थान पर थैले ले लेते हैं, प्लास्टिक के स्थान स्थान पर बायोडिग्रेडेबल प्रोडक्ट्स ले लेते हैं जिनका कि प्रचुर मात्रा में प्रयोग होने लगता है। तो पहले तो इसके प्रचलन को हमें बढ़ाना है, कहीं ना कहीं से रोकना है, जिसके लिए कि हमारा हमारी सरकार काफ़ी प्रयत्न कर रही है विभिन्न जगहों पर। दूसरा ये है कि हम अपने यूज़र एंड पर हम इस चीज़ की जागरूकता भी रखें कि अगर हम प्लास्टिक में कोई चीज़ ले रहे हैं तो हम स्वयं उससे प्रभावित हो रहे हैं, क्योंकि उसके घटक जो हैं वो हमारे अंदर अवयव जा रहे हैं कहीं ना कहीं, तो हम उससे दूर रहें। कोशिश ये करें कि उसको मिनिमाइज़ करें।
हाँ, बाजार जाएं तो झोला लेके निकलें,
जिस झोला लेके जाएं, बाज़ार जाएं तो प्लास्टिक के प्रोडक्ट्स की बजाय हम कागज़ या अन्य चीज़ों के प्रोडक्ट्स की को ज़्यादा प्राथमिकता दें। तमाम सैशेज़ आपने देखे होंगे छोटे-छोटे, उनको हम कम प्रयोग करें, उसकी जगह हम कांच की बोतलों का ज़्यादा प्रयोग करें। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनको कि हम रोज़मर्रा में अपने अगर लेकर के आएँ तो हम प्लास्टिक को काफ़ी हद तक घर में आने से रोक सकते हैं और
जो कूड़े का ढेर दिखाई देता है प्लास्टिक का, उसको हम कम कर सकते हैं,
कम कर सकते हैं। और जब हम उसको कम करेंगे, क्योंकि हमारे घरों में नहीं आएगा तो कूड़ेदान में भी कम जाएगा, तो जब हम उसको कम करेंगे, और स्टायरोफोम तो बिल्कुल बैन कर दें, वो तो एकदम हमें प्रयोग में नहीं लाना चाहिए क्योंकि हमारे लिए ही टॉक्सिक है वो। और उसके बाद तब हम अगला स्टेप ये देखें कि हम इसके सेग्रीगेशन करके रिसाइकिल रीयूज़ की बात करें। जैसे कि बहुत से आजकल फाइबर्स बन रहे हैं, इन जो रीयूज़ प्लास्टिक है उसको प्रयोग करके फैब्रिक्स बन रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पर कि इनका प्रयोग ऑटोमोबाइल के पार्ट्स बन रहे हैं। तो जब हम इस प्लास्टिक को जुटा करके और दोबारा इसको रिसाइकिल करें तो हम उसको बहुत से प्रयोगों में उचित चीज़ों में ला सकते हैं, जिससे कि हम प्लास्टिक के लोड को, जिसको हम कहते हैं पोल्यूशन को, उसको बहुत हद तक कम कर सकते हैं।
ला सकते हैं,
और मेरा अपना पर्सनल मानना तो ये है कि अगर हम उसको रिफ्यूज़ करें या रेजिस्ट करें तो शायद बहुत हद तक बेहतर वातावरण दे सकते हैं।
एक बेहतर वातावरण भी दे सकते हैं, एक बेहतर पर्यावरण भी दे सकते हैं।
बिल्कुल, और बहुत हद तक हम अपने घरों में प्लास्टिक को आने से रोकें, तभी हम अपना भी बचाव कर सकते हैं और समाज का भी कर सकते हैं।
और तभी जो हमारी आने वाली पीढ़ी है हम उनको एक स्वच्छ स्वस्थ पर्यावरण भी दे सकते हैं।
बिल्कुल दे सकते हैं।
ठीक है मैडम, आप स्टूडियो में आई और Plastic Mukt Bharat के बारे में हमारे दर्शक भाइयों को इतनी अच्छी जानकारी दी। निश्चित ही इसमें सरकार के साथ साथ आम जनमानस की भी सहभागिता होनी चाहिए। हम जब घरों से निकलें तो प्लास्टिक लेकर के निकलें और जहाँ तक हो सके कि प्लास्टिक जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उनका प्रयोग न करें, तभी हम आने वाली पीढ़ी को स्वच्छ और स्वस्थ वातावरण दे सकते हैं। मैडम, आप स्टूडियो में आई, जानकारी देने और बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद।